Nagpur जिले के नरखेड़ तहसील में संतरे का उत्पादन बड़े पैमाने में किया जाता है। इस क्षेत्र में 10,712 हेक्टेयर अर्थात 26,780 एकड़ क्षेत्र में संतरे का उत्पादन लिया जाता है। जानकारों की माने तो हजारों किसान परिवार इसी फसल पर निर्भर रहते हैं। अंबिया बहार का संतरा दो माह पहले ही बाजार में आया, लेकिन संतरा प्रक्रिया उद्योग के अभाव में किसानों को कौड़ी के भाव में अपना संतरा बेचना पड़ा। अब सीजन खत्म होने पर है, परंतु अभी भी भाव में उठाव नहीं आने से संतरा उत्पादक किसान चिंतित नजर आ रहे हैं।
50 mm साइज के कम वाला संतरा प्रक्रिया के लिए उपयोग किया जाता है। इससे बड़े साइज वाले संतरे खाने के लिए बेचे जाते हैं। केरल, कर्नाटक, पश्चिम बंगाल, आंध्र, तेलंगाना और दिल्ली यह राज्य टेबल फ्रूट के हैं। यहाँ पर लगातार बारिश होने से संतरे की मांग काफी कम हो गई। बांग्लादेश में निर्यात होने वाले संतरे को अपेक्षानुसार भाव नहीं मिल रहा। मध्य प्रदेश व राजस्थान में संतरा का बुआई क्षेत्र बड़े पैमाने में बढ़ा है, जिसके चलते 30 से पैंतीस हजार रुपए प्रति टन भाव वाले संतरे की मांग अब 15 से सत्रह हजार रुपए प्रति टन के भाव से बेचा जा रहा है। संतरा फसल दो बहार में ली जाती है। अंबिया बहार की फसल अक्टूबर से दिसंबर माह में और मृग का उत्पादन फरवरी से मार्च माह में लिया जाता है। इन दोनों बहारों पर संतरा उत्पादक किसानों की जीवन निर्भर रहता है, परंतु इस वर्ष मृग बहार काफी कम पैमाने में है। एक हेक्टेयर में 277 पेड़ होते हैं, एक एकड़ में 110 और एक पेड़ के पीछे पाँच सौ रुपए का खर्च किसानों को आता है। अमूमन एक एकड़ में 203 टन का उत्पादन मिलता है। इसके अनुसार प्रति एकड़ में 30 से पैंतीस हजार रुपए का उत्पादन और साठ हजार रुपए खर्च ऐसी स्थिति है। Nagpur जिले के नरखेड़ तहसील में दस हजार सात सौ बारह हेक्टेयर में संतरे के बगीचे, उत्पादकता प्रति हेक्टेयर सात से आठ टन पर है। काटोल का मल्टीलाइन प्रक्रिया प्रकल्प और 500 टन क्षमता का कोल्ड स्टोरेज 30 वर्षों से बंद पड़ा है। दक्षिण भारत में लगातार हो रही बारिश के कारण संतरे को भाव नहीं मिल रहे हैं। दक्षिण भारत की बारिश का असर नरखेड़ तहसील के संतरा उत्पादक किसानों पर हो रहा है। 30 से पैंतीस हजार रुपए भाव वाला संतरा आज की स्थिति में 12 से सतारह हजार रुपए टन बिक रहा है, जिससे साल भर खर्च किया गया पैसे भी किसानों को निकालना मुश्किल हो रहा है। संतरा प्रक्रिया उद्योग और कोल्ड स्टोरेज की उपलब्धता होती तो संतरा उत्पादकों को इतनी परेशानी नहीं उठानी पड़ती और ना ही उनका इतना नुकसान होता। यह सुविधा नहीं होने से संतरा काफी कम भाव में बेचा जा रहा है। ऐसे में संतरा प्रक्रिया प्रकल्प की दरकार है।